नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूं मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये विज्ञान, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। यहाँ पर मेरे सामने एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी बहुत अच्छी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। यहाँ पे देखेंगे तो आपका जो चंद्र पर्वत है, जो मन का कारक है और जल तत्व का मालिक है, आपके शरीर में जल की कितनी मात्रा है, क्या वो बैलेंस अवस्था में है, कहीं कोई कमी या अधिकता तो नहीं है, हथेली का ये क्षेत्र बताता है। जीवन में आप कोई यात्राएं कर पाएंगे या धर्म के क्षेत्र में कैसी स्थिति रहेगी, आपका जो मन है वो किस प्रकार का रहेगा, उसकी स्थिति कैसी रहेगी, ये यही चंद्रमा बताता है। और यही चंद्रमा सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की ताकत रखता है। और भगवान शिव जो देवादिदेव हैं उनके ये गण माने जाते हैं, ठीक है ना। भगवान शिव के जो माथा है ऊपर, उस पे आपने देखा होगा चंद्रमा, ललाट पे चंद्रमा रहता है। तो ये वही चंद्रमा है जो हमारी हथेली के इस भाग को सुशोभित करते हैं। आपकी करियर और धन की रेखा इस प्रकार से निकल करके देखेंगे आप शानदार स्थिति में, तो इस प्रकार से भाग्य स्थान की ओर जा रही है। ये रेखा निश्चित तौर पे बता रही है कि बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम ये आपसे करवा रही है। ठीक बयालीसवें वर्ष से लेके पैंतालीसवें वर्ष के बीच आपको चैन मिलना शुरू हो जाएगा जीवन काल में। जो दौड़ा धूपी चल रही है, जो बहुत ज़्यादा संघर्ष चल रहा है, जो विचलित की अवस्था पैदा हो रही है, हर जगह आपको ठोकरें खानी पड़ रही है, जीवन में कहीं भी कोई अच्छा नहीं है, ये चीज़ सुधरने बैठ जाएंगी आपकी जीवन काल में। जैसे ही बयालीसवें वर्ष में आप पदार्पण करेंगे, उसके दो चार महीने के बाद से आपके जीवन में चैन मिलना शुरू हो जाएगा। और पैंतालीसवें वर्ष के आते आते, ठीक पैंतालीसवें वर्ष के आसपास आपके जीवन में भाग्योदय की स्थिति आ रही है। आपका भाग्य उदय हो रहा है पैंतालीसवें वर्ष में।
और जब पैंतालीसवें वर्ष में ये भाग्य उदय हो रहा है ना, तो यदि आपको वाहन का सुख प्राप्त नहीं हुआ है, नोट कर ले मेरी बात, तो ठीक पैंतालीसवें से लेके पचासवें वर्ष के बीच में आपको शानदार लग्जरी वाहन का सुख प्राप्त होगा अपने कमाए हुए पैसों से। अगर अभी आप अपने घर का सुख नहीं भोग रहे हैं तो 45 से 50 के बीच में यकीन मानिएगा, प्रैक्टिकल रूप से अपने कमाई हुए पैसों से अपने शानदार घर का, बंगले का लाभ उठाएँगे, महल का लाभ उठाएँगे और घर का सुख भोगेंगे। करियर में स्टेबिलिटी नहीं है तो पूरी तरह से अस्थायित्व आएगा। ये आपकी हथेली की ये करियर और धन की रेखा बता रही है। पहले तो व्यापार होगा, अगर व्यापार नहीं हो सका तो शानदार करियर होगा, मन मुताबिक जो है नौकरी या काम आपको मिल जाएगा। ये तीन सुख निश्चित तौर पे आपके जीवन पे आ रहे हैं। आपकी आर्थिक स्थिति सबल होती हुई दिखाई दे रही है, जीवन में अच्छे फल आते हुए यहाँ पे दिखाई देते नजर आ रहे हैं, शानदार करियर की रेखा। लेकिन ठीक पैंतालीसवें वर्ष से जीवन में अच्छा होना बैठ जाएगा बयालीसवें वर्ष से। जो है वही बता रहा हूं, आपको खुश करने के लिए मेरा मकसद नहीं होता है, किसी को भी मैं खुश नहीं करता हूं। इसीलिए आप देखेंगे कि मैं जब वीडियो बनाता हूं तो बहुत लोग कमेंट करते हैं और ज़्यादा लोग इस चीज़ से चिढ़ते हैं कि आप तो सबको खराब ही बताते हैं। कई लोग कहते हैं आप उम्र बहुत लंबी बताते हैं कि इस उम्र में होगा जी, तब तक आदमी क्या करेगा, देखेगा जो उसकी हथेली में, व्यक्ति की हथेली में लकीरें होंगी और वो जिस उम्र से इंगित कर रही होंगी और जितनी हमारी जानकारी होंगी हम उसी को बता पाएंगे, ठीक है ना। अब देखो 45 में एक लकीर और आपकी हथेली में सबसे शानदार स्थिति में दिखाई दे रही है। ये आपकी हथेली का भाग्य स्थान है, मिडिल फिंगर के नीचे शनि का स्थान इसको कहते हैं। ये आपके कर्मों को देखता है, ये आपके करियर का, आपकी नौकरी का मालिक होता है। भाग्य स्थान होने के कारण धन की स्थिति भी यहाँ से पता चलती है और ये आपके जीवन में बड़ा महत्व रखता है। भगवान शंकर की ये भक्ति करते हैं, शिष्य मानते हैं अपने को शनि महाराज जी।
और श्री कृष्ण को ये पाना चाहते हैं। ध्यान रखें जरा मैं क्या कह रहा हूं। और यहाँ पे आपकी हथेली में इस शनि से निकलकर एक रेखा सूर्य पर्वत के नीचे समाप्त हो रही है और शनि और सूर्य की पैंतालीसवें वर्ष में युति बना रही है। जबरदस्त लाभ देता है ये चीज, जबरदस्त लाभ। ऐसे व्यक्ति को जुडिशरी और मैनेजमेंट के क्षेत्र में बड़ी सफलता मिलती है। ये जुडिशरी और मैनेजमेंट के क्षेत्र में सफलता को दिलाती है। अगर आप जुडिशरी या मैनेजमेंट के क्षेत्र में कोई काम कर रहे हैं तो ठीक पैंतालीसवें वर्ष में बहुत बड़ी सफलता आपको हासिल हो जाएगी। और ये आपको अपने जीवन काल में रहस्यमय भी बनाती है, लेकिन कुछ मामलों में उदासीन, लेकिन संत, लेकिन तेजस्वी और जबरदस्त बुद्धिमान, ज्ञानवान ये बनाती हुई नजर आ रही है। ऐसे व्यक्ति को आत्म साक्षात्कार के लिए कहीं जाना नहीं पड़ता है। व्यक्ति अपने आप को बहुत जल्दी जान जाता है, आप कौन हैं, क्या करने आए हैं, किस लिए इस धराधाम में आए हैं। ये इसका महत्व है। और बहुत कम हथेलियों में, हजारों में से किसी एक व्यक्ति की हथेली में ये लकीर मिलती है। हर किसी हथेली में ये लकीर नहीं मिलती है। बहुत भाग्यशाली होता है जो जिसने पूर्व जन्म में शानदार कर्म किए होते हैं, उस व्यक्ति की हथेली में ये लकीर होती है। ये बहुत आ, कम लकीर हो आ, कम हाथों में मिलती है। अब ये देखो, ठीक है ना, फिर और भी देखेगा आप, यहाँ से ये लकीर, यहाँ से ये लकीर और यहाँ से एक लकीर और जा रही है। ठीक, ये लकीर स्पष्ट तरीके से बता रही है कि देखिएगा कहीं ना कहीं बयालीसवें वर्ष से, बयालीसवें वर्ष के मिडिल से इसका फायदा मिलना आपको हल्के रूप में आरंभ हो जाएगा। ये व्यापार की रेखा है, स्वास्थ्य की रेखा है, आपके जो है बुद्ध की लकीर है। ये लकीर बता रही है कि आयु आपकी बहुत अच्छी रहने वाली है, क्योंकि ये आयु को बढ़ाने वाली रेखा है। जीवन में कितना भी अंधेरा है, रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन आप खोज लेंगे, आपको जबरदस्त रूप में सफलता मिलेगी, ये यही दिखाती है। और व्यापार से संबंधित या व्यापार व्यापारिक बयालीसवें वर्ष से कोई काम करते हैं तो तरक्की मिलेगी। और कहीं ना कहीं बोलने के ढंग के कारण भी आप अपने जीवन काल में धन कमाएंगे।
ऐसे लोग मनी मैनेजमेंट की स्थिति को अच्छी तरह से प्राप्त करते हैं। लेकिन ये जैसे जैसे बढ़ती है और चीज़ों में इजाफा करती है, लेकिन पेट से संबंधित परेशानियों को भी जन्म देती है। इसका आपको ध्यान रखना है, समझ गए हैं। अब एक रेखा आप देखेंगे ये चल रही है, ये रेखा बयालीसवें वर्ष में बहुत बड़ा कुछ करने वाली है। ये रेखा आपको जो है, सॉरी, ये पैंतालीसवें वर्ष में और ये रेखा बयालीसवें वर्ष में आपको एक से ज़्यादा स्रोतों से धन देने की स्थिति में आ रही है। लेकिन थोड़ी सी चिंता वाली रेखाएं, हल्का फुल्का जो है चोट इत्यादि देने वाली लकीरें या छोटी मोटी चिंताओं को देने वाली लकीरें भी आपकी हथेली में हैं। इन सबसे कैसे छुटकारा पाएं, ये चीज़ मैं आपको जो है प्रॉपर तरीके से बताऊंगा। अब एक चीज़ और देखें, अभी तक हमने अच्छी चीज़ें देखी हैं कि क्या होगा। एक चीज़ और देखें, आपकी हथेली में अगर देखेंगे यहाँ से हल्के रूप में मस्तिष्क की रेखा है और ये आपकी हथेली में जीवन की रेखा है। ये बहुत नीचे से उभर रही है और बहुत विलुप्त सी है, लेकिन है। एक तो दूसरों की बातों में बहुत ज़्यादा आ सकते हैं आप, लोगों की बातें आपको बहुत अच्छी लग सकती हैं और दूसरे उनके दिमाग से लिया गया निर्णय आपको बड़ा पसंद आ सकता है, उस पर आप अमल ज़्यादा कर सकते हैं। आप अपनी खुद की जो स्वतंत्र विचारधारा है उसको कम यूज करते हैं, ये आपकी जो है मस्तिष्क की लकीर बता रही है। थोड़ा आपके अंदर जिद्दीपन भी ज़्यादा रहेगा, उतावलेपन में बिना सोचे समझे और ओवर कॉन्फिडेंस में आकर तुरंत निर्णय लेने की क्षमता आपको कहीं ना कहीं दुखी करेगी और कहीं ना कहीं जो है किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में काम नहीं कर सकते हैं, इसकी और भी जो है आपकी हथेली बता रही है। इस चीज़ को दुरुस्त करना पड़ेगा। कैसे करेंगे? एक तो थोड़ा चीज़ों का एनालिसिस करना सीख ले। अचानक किसी की बातों को बहुत अच्छा लगना, उसका दिमाग से लिया गया निर्णय बहुत अच्छा लगना, उसमें तुरंत कार्रवाई ना करें, उसको समझे, उसका एनालिसिस करें, उसके नफे नुकसान को भी देखें। दूसरा, कहीं ना कहीं एक दिव्य योग ध्यान क्रिया एक प्रकार का बहुत शानदार मानसिक प्राणायाम है, शारीरिक प्राणायाम है, एक प्रकार का ध्यान है, वो मैं ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूं, उसको विधिवत तरीके से करेंगे तो बड़ा लाभ आपको जीवन काल में होगा, ये निश्चित है।
तो इस चीज़ की ओर जो है आप ध्यान देंगे। दूसरी चीज़ देखेगा आप, आपकी हथेली में एक रेखाओं का ज़बरदस्त रूप में जाल बना हुआ दिखाई दे रहा है, एक दूसरे को काटती हुई लकीरें आ रही हैं। जीवन को ये बहुत दयनीय बनाता है, बहुत संघर्ष में ले जाता है। न तो धन पूर्ण में आता है, न सुखपूर्ण अवस्था में आता है, न करियर अच्छा न रहता है, न जीवन में ही कोई जो है सुख की प्राप्ति होती है। ये चारों तरफ से व्यक्ति को जो है एक प्रकार की जो है जेल से भी बदतर स्थिति को देती है। और इसका सबसे पहला प्रभाव आपके मन पर, आपके मस्तिष्क पे पड़ता है। उलझन की स्थिति, दुविधा की स्थिति, कंफ्यूजन की स्थिति ये चीज़ क्रिएट करती है। और आपकी जो निर्णय लेने की ताकत है ना, उसको ये छीण करने का काम करता है। व्यक्ति सही से डिसीजन नहीं ले पाता है, यार क्या करना चाहिए। और उसमें भी अगर मस्तिष्क रेखा इस तरह से हो तो और भी चीज़ें कठिनाई की ओर आ जाते हैं। दूसरा इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। ये आर्थिक रूप से आपको बीमारों बनाती है, दरिद्रता की ओर ले जाती है। तीसरा इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, उसमें विकार आने बैठ जाते हैं। पांचवा सॉरी चौथा इसका प्रभाव आपके रिश्तों पे पड़ता है, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का रिश्ता हो, चाहे कुटुंब का रिश्ता हो, चाहे वो परिवार का रिश्ता हो, उन रिश्तों का जो चरम सुख है उसके सुख के आगे परिस्थितियां खड़ी होने बैठ जाती हैं। और पांचवा और सबसे बड़ा इसका जो प्रभाव है वो आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उस पर पड़ता है तीव्र रूप में। चीज़ें अनबैलेंस हो जाती हैं, सफलता का स्तर घटने बैठ जाता है। मनी इसका जबरदस्त प्रभाव जीवन के पांच मुख्य आयामों पे पड़ता है। तो जीवन अस्त व्यस्त अपने आप हो गया। तो इसको ठीक करने के लिए क्या करना चाहिए, देखिएगा। इसको ठीक करने के लिए दो चीज़ें आपको प्रैक्टिकल रूप से करनी है। एक तो मैं आपको वनस्पति स्नान दे रहा हूं, उसको जरूर करिएगा। दूसरा, निश्चित तौर पे मैं आपको एक दिव्य योग ध्यान क्रिया, एक प्रकार का प्राणायाम दे रहा हूं। इन दो चीज़ों को करेंगे आप, निश्चित रूप से आपको आठ से दस महीने के बाद इसका हल्के से रूप में फायदा दिखने बैठ जाएगा। अट्ठारह महीने के बाद इसका फायदा ठीक-ठाक दिखने बैठ जाएगा और ढाई साल के बाद इसका अच्छा फायदा आपको मिलेगा। ये इसी किस्तों में मिलता है।
दो चीज़ें, दिव्य योग ध्यान क्रिया और वनस्पति स्नान, आपको इसके लिए करना है। तो ये चीज़ें ठीक होने बैठ जाएंगी, जीवन निश्चित ही आपका अच्छी स्थिति में आ जाएगा। अब दूसरी कमी देखो अपने हाथ में आप, ये आपकी रिंग फिंगर है, इसके नीचे का इस भाग को देखो, बिल्कुल पूरी तरह से ऊर्जा विहीन है। और यही तो मुख्य है। सबसे पहले अगर ये इस प्रकार का होता है तो व्यक्ति की आर्थिक स्थिति बहुत दयनीय होने बैठ जाती है। आर्थिक रूप से व्यक्ति कमजोर होने बैठता है। व्यक्ति के कार्यों में अड़चने आने बैठ जाती हैं। कोई भी काम करे वो सफल ही नहीं होता है, यश की प्राप्ति नहीं होती है। दूसरा, आप जो भी प्रयास कर रहे होते हैं उन प्रयासों में आप सफल नहीं होते हैं। तीसरा, जो मेहनत आप करते हैं, जो परिश्रम आप करते हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आप तक नहीं पहुंच पाता है। जो योग्यता आपके अंदर होती है, जो क्वालिटी आपके अंदर होती है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आती हैं, निखर करके नहीं आ पाती हैं। ऐसे में एक सहजता से, एक सरलता से जीवन में रास्ता नहीं मिलता है। और ऐसी स्थिति में अगर व्यक्ति व्यापार में जाता है तो व्यापार में वो विस्तार, वो फैलाव, वो नाम, वो यश उसको नहीं मिल पाता है, जिसके लिए उसने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गया था। ऐसे में अगर व्यक्ति नौकरी भी करता है तो नौकरी में वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। एक सहजता से, सरलता से रास्ता नहीं मिलता है। और ये क्यों होता है? देखिएगा, सूर्य का कमजोर होने का कारण होता है कि आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो इस प्रकृति में मौजूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, और जिसका प्रभाव आपके जीवन के आयामों में पड़ता है। चाहे आपका शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, चाहे जीवन का उत्साह हो, ऊर्जा हो, इन चीज़ों की चिंता करनी पड़ती है। अब इस चीज़ को ठीक कैसे किया जाए, मैं इसके लिए आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, सूर्य उपासना दे रहा हूं, जरूर करिएगा। यदि आप प्रॉपर तरीके से, जिस तरह से उसकी विधि है, जिस तरह से मैं दे रहा हूं, अगर आप दिव्य सूर्य क्रिया करते हैं और एक निश्चित समय तक करते हैं तो आठ से दस महीने के बाद आप को देखेंगे आपका जीवन जादुई तरीके से बदलना शुरू हो जाएगा। जादुई परिवर्तन उसमें आने शुरू हो जाएंगे। जहां आपकी शारीरिक स्वास्थ्य बेहतरीन रहेगा, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलने बैठ जाएगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ रहेंगी। यहाँ पे अगर हम देखें आपका बुध, इसमें लकीरें शानदार हैं। एक तो अच्छी चीज़ है आपकी हथेली में, इनकी वजह से सेवा भाव बहुत अच्छा रहेगा आपके जीवन में। इसकी वजह से आपके अंदर जो मार्केटिंग और सेल्स के गुण हैं वो धीरे धीरे बढ़ेंगे, इनका लाभ होगा ज़बरदस्त। और जो आपके व्यापारिक क्षमता है, बुद्धिमत्ता है, वो बुद्धिमत्ता आपकी बढ़ेगी और आपकी वाणी की ताकत बहुत शानदार रहेगी, जिसको हम कम्युनिकेशन स्किल्स कहते हैं। जीवन काल के बुढ़ापे काल में भी, अंतिम समय तक भी अपने हाथ का पैसा अपने पास रहेगा। अभी बुध आपका कमजोर है। बुध जितना कमजोर होता है भौतिक सुखों में उतनी कमी आती है। और व्यक्ति अगर व्यापार कर रहा हो या इससे संबंधित कोई कार्य कर रहा हो तो कहीं ना कहीं जो है उसमें लाभ नहीं होता है, दरिद्रता की ओर ये चीज़ व्यक्ति को ले जाती है। तो आपको इसको सुधारना है। अब दूसरी बात देखेंगे, थोड़ा सा आपकी हथेली काफ़ी अलग है तो इसलिए मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे शुक्र और उसका अंगूठा देखो, ये ठीक जीवन काल के बयालीसवें वर्ष तक, मानी इकतालीसवें वर्ष के अंतिम दौर तक, बयालीसवें वर्ष से तो चीज़ें ठीक हो रही है, लेकिन इकतालीसवें वर्ष के लास्ट तक जीवन काल को में संघर्ष ज़्यादा दिखा रहा है। और आपकी जल्दबाजी, भावनाओं के वशीभूत होकर कोई बड़ा निर्णय लेना, आपका उतावलापन धन हानि को भी दिखा रहा है। अगर आप व्यवसाय नहीं कर रहे हैं तो बयालीसवें वर्ष के मिडिल से पहले व्यवसाय न करें, व्यवसाय में भी नुकसान को दिखा रहा है। और बहुत ज़रूरी हो करना तो पार्टनरशिप में कार्य न करें। एक बात का ध्यान रखिएगा, जीवन में खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा।
और पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है, कमर की प्रॉब्लम की संभावना बढ़ती हुई दिख रही है। खासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति लेट बनती हुई आ रही है। हाँ, बयालीसवें वर्ष की आयु से चीजें थोड़ा थोड़ा ठीक होने बैठ जाएंगी और छप्पन वर्ष की आयु के बाद बहुत शानदार समय आ रहा है। लेकिन आपका अगर हम देखें तो पैंतालीसवें वर्ष की आयु में भाग्योदय है, शानदार स्थिति का। अब यहाँ पे देखिएगा, आपकी हथेली में हृदय की रेखा इस तरह से आ रही है और यहाँ पे इस तरह से। अपने पेरेंट्स की, माँ बाप की सेवा का भाव बहुत अच्छा रहेगा आपके अंदर, लेकिन थोड़ा धैर्य की कमी और उतावलापन ज़्यादा है, इसमें थोड़ा संयम बरतें। मस्तिष्क रेखा के बारे में हमने देख लिया। जीवन की लकीर अच्छी है और आगे जो है यात्रा का भी अच्छा लाभ प्राप्त होता हुआ दिखाई दे रहा है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना भी दिख रही है। स्वयं की मेहनत, स्वयं के परिश्रम से ही आप अपने जीवन काल में श्रेष्ठ सफलता अर्जित करेंगे। जीवन काल के इकतालीसवें वर्ष के लास्ट तक जीवन में संघर्ष भी रहेगा, लेकिन इसी संघर्ष से उठकर आप हर सुख को पाएंगे, हर सुख का भी जीवन में भोग करेंगे। ये उंगली बता रही है कि धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी और ईश्वर में विश्वास बना रहेगा। कर्मशील व्यक्तित्व है, कर्म में विश्वास बना रहेगा, इसका लाभ होगा। सीधी खड़ी है, इससे बड़ी है रिस्क लेने की ताकत, जोखिम उठाने की ताकत और अपने कार्यों में कहीं ना कहीं अगर नुकसान हो भी जाए तो गिरकर उठने की ताकत भी अच्छी रहेगी। सीधी खड़ी है लेकिन इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही। जितना हो सके नाखून बढ़ाएंगे तो अच्छा लाभ होगा, क्योंकि ये ऐसी रहती है तो व्यक्ति का जो जीवन है वो अच्छी तरह से उभर कर नहीं आता है समाज में, और जो उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो कहीं ना कहीं दब जाती हैं। भौतिक सुख सुविधाओं की कमी रहती है, तो इस चीज़ को थोड़ा बढ़ाने की कोशिश करें। <clears throat> Sorry, शुक्र का पर्वत अच्छा है लेकिन बहुत ज़्यादा जाल बना हुआ है। देखिएगा, जब भी शुक्र के पर्वत पे इस तरह का जाल बनता है तो ये मानसिक परेशानियों को देता है। व्यक्ति का जीवन ऐसे में संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजरता है। लाख प्रयास करने पर भी बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी अभाव की स्थिति को ये जन्म देता है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी सुख की प्राप्ति नहीं होती है। और ये हमारी हथेली में बैठने वाले वीनस शुक्राचार्य जी हैं। ये दैत्य गुरु हैं, लेकिन भगवान शंकर के शिष्य हैं। तो दिव्य योग ध्यान क्रिया में जो दे रहा हूं उसमें इनका उपाय है, जरूर करें, अच्छा लाभ होगा। यहाँ पे अगर निम्न मंगल देखें, यहाँ पे अगर देखेंगे आप शानदार रूप में वर्ग के निशान बन रहे हैं। आपको आगे चलकर भूमि का बहुत अच्छा लाभ होगा। लेकिन अभी देखें तो ये उभरा हुआ दिखाई दे रहा है, ज़्यादा उभर रहा है। क्षण भंगुर वाला गुस्सा हावी रह सकता है। इसको कंट्रोल में रखने के लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसमें इसका उपाय दूंगा, जरूर करेगा। और गुस्से में काबू रखने के लिए ये पर्वत भी कह रहा है, लेकिन पराक्रम अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, ये अच्छी चीज है। आपका बृहस्पति शनि की तरफ झुक रहा है, परिवार को लेके बहुत ज्यादा चिंताएं कर रहे हैं, चिंता में है, लेकिन ये धीरे धीरे अच्छी स्थिति में आ रहा है और खासकर 42 ईयर के मिडिल से ये अच्छी स्थिति को प्राप्त कर रहा है। तो कुछ खास क्षेत्र है करियर के, शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है और कानून का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में अगर आप काम कर रहे हैं या काम करने की सोच रहे हैं तो जहां ये आपके लिए सुटेबल रहेगा, तरक्की देने वाला रहेगा, वहीं आपको इन क्षेत्रों में शानदार कामयाबी मिलेगी। और इसके कारण एक चीज और दिखाई दे रही है, 18 महीने के बाद से आपको जहां सांसारिक सुख अच्छी तरह से मिलने बैठ जाएगा, वहीं पारिवारिक सुख भी शानदार स्थिति में मिल रहा है या मिलेगा, 18 महीने के बाद दिखाई दे रहा है। मान सम्मान अच्छा मिलेगा, प्रतिष्ठा बनी रहेगी और सम्मान अच्छा दिलाता हुआ बृहस्पति दिखाई दे रहा है। शनि की स्थिति अगर हम देखें तो यहाँ पे ये उभरी हुई है, बेवजह की चिंताएं मन के अंदर आती हुई दिख रही है या कोई ना कोई ऐसी वजहें बन रही हैं जिसके कारण कहीं ना कहीं तनाव की स्थिति पैदा हो रही है।
कभी-कभी सुबह उठने में बहुत ज़्यादा आलस्य रह सकता है, लेकिन जब बिस्तर से खड़ा हो जाएंगे एक बार तो फिर आलस्य भाग जाएगा। इसके बारे में हमने बता दिया है। यहाँ पे ये चीज़ उभरी हुई है, छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा ज़्यादा हावी रहेगी, ये यहाँ पे दिख रहा है। बुध कमज़ोर है, ये मैंने बता दिया है। चंद्रमा की स्थिति अभी थोड़ा सा अनबैलेंस है, तो इसके कारण कभी-कभी मन परेशान रह सकता है, कभी-कभी जो है मन गड़बड़ रह सकता है, कभी-कभी जीवन में भावुकता आ सकती है या इमोशनली थोड़ा परेशान रह सकते हैं। कभी-कभी मन अच्छा नहीं रहेगा, मन बेचैन हो सकता है, विचलित हो सकता है, मन कार्यों में नहीं लग सकता है और इसके कारण कभी-कभी नींद आने में भी दिक्कतें आ सकती हैं। थोड़ा पेट का भी ध्यान रखें और जल का सेवन ठीक करें। खाना खाने के बाद अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो गुड़ का सेवन जरूर करें। लेकिन आने वाला समय अच्छा है, खासकर बयालीसवां वर्ष, पैंतालीसवां वर्ष और सत्तावनवां वर्ष आपके जीवन के लिए शानदार योग बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूं, करने की कोशिश करें, निश्चित ही लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।